असलाम अलेकुम ग्रेट 5 मैं हूँ आपकी माच की टीचर सबा और मैं आपके साथ कर रही हूँ exercise 4B जिसके आज हमने remaining questions question number 11 से लेके question number 16 तक complete करने हैं तो आएं चलके इन questions को देखें question number 11 से आज हम start करेंगे तो अगर हम exercise 4B question number 11 देखें हमें कहा गया है work out ठीक है work out by dividing एपार्ट को अगर हम ले रेते हैं हमने divide करना है अब इसको divide करने के दो तरीके हैं या तो आप इसको proper division method से एक चीज़ को अंदर लिखें आनि 2.8 को और 0.7 को बाहर लिखें इसको divide करें मुझे comparative जो तरीका आसान लगा था वह था कि आप इन दोनों को whole numbers बनाएं और फिर divide करें वह हम कैसे करेंगे 2.8 है decimal जो है एक step पीछे आईवी है ठीक है तो इसको मैं whole number बनाने के लिए क्या कर सकती हूं मैं इसको 10 से multiply कर सकती हूं तो वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा 28 Similarly मैं 0.7 को भी 10 से multiply कर देती हूं 7 तो अब यह दोनों numbers बन गए है 28 divided by 7 जैसा के हमें पता है 7 4s are 28 तो आपका answer आ गया 4 and it was as easy as this to calculate अगर इसी question का हम deep part देखें 9.5 divided by 1.9 इसी तरह दोनों के एक-एक decimal place से आप दोनों को 10 से multiply करें 9.5 multiply by 10 हो गया 95 और 1.9 multiply by 10 हो गया 19 अब 19 के डेवर में 95 कहां आते है 19 5s are आप इसको calculate कर सकते हूं 19 5s are 95 and then this is your answer तो आपका जवाब है 5 9.5 divided by 1.9 equals 5 इसी तरह आप हम देख सकते है question number 12 को इसको भी हमने divide करना है question क्या है 9.6 divided by 0.048 इनको भी हम क्या करेंगे whole numbers में तबदील करेंगे और फिर solve करेंगे आई देखें किस तरह से होगा तो हमने अब solve करना है question number 12 का एक पार जिसमें हमारे पास 9.6 था उसको हम लिख सकते हैं as 96 over 10 divided by 0.048 over 1000 अब होता यह है कि आप क्या करते हो आप इसका recipe रोके लिख सकते हो अब आपस में अगर आप इन दोनों को देखो 96 और 48 दोनो 48 से डिवाइड हो सकते हैं यहां पर 1 रह जाएगा यहां पर 2 रह जाएगा अगली चीज जो हम देख रहे हैं 10 और 1000 भी दोनो 10 से डिवाइड हो सकते हैं यहां पर 1 रह जाएगा यहां पर क्या रह जाएगा 100 तो हमारे पास अब रह गया है 1 into 1 यानि denominator में 1 आएगा कुछ भी नहीं रह गया उपर 2 into 100 equals 200 तो यह आपने direct division कर ली है रसे प्रोकर लेने के साथ और पहले आपने उनको whole numbers में तबदील करके लिख दिया है अब हम देखते हैं हमारा अगला question change into decimal fractions इनको decimal में तबदील किस तरह से करते हैं हमने practice की थी आपने simply divide करना शुरू करना है denominator बाहर आएगा numerator अंदर आएगा 4 की टेबल में 1 हमें पता है नहीं आता हम decimal place करते हैं और एक 0 डाल देते हैं decimal के साथ in accordance with the decimal 4 की टेबल में अब 10 आते हैं no but we can write 2s are 8 and then यहां पर हमने इसमें से minus किया 2 और 0 आगया 4 5s are 20 तो हमारा answer क्या है 0.25 0.25 इसको आप इस तरीके से लिख के solve कर सकते हैं इसी का अगर हम C part देखें similarly you will divide again 7 अंदर है 8 बाहर है decimal और 0 8 के टेबल में 70 आते है no but 8 8s are 64 minus 6 आगया अब हम क्या कर सकते हैं again we put a 0 here and we get 8 what's are 60 8 8 7s are 56 so we can write 56 over here subtract it put a 0 8 what's are 48 5s are 40 तो हमारा answer क्या होगा हमारा answer होगा 0.875 this is an extra 0 so we are just gonna put 0.875 and that will be your answer इसी का अगर हम F part देखें 13 divided by 25 again आप इसको divide करोगे 25 in fact 13 would be inside and 25 would be outside so 25 और 13 अब 13 नहीं आता decimal डाले 0 डाले 25 5s are 125 और जब हम इसको minus करते हैं 25 बचता है इससाद 0 और करते है 25 2s are 50 तो आपका answer क्या है आपका answer है 0.52 and in this way you can solve all of these questions आई चलके हमारा अगला सवाल देखें The next thing that we have to do in question number 14 is आपने board mask को utilize करने board mask basically brackets, open, division, multiplication, addition and then subtraction तो आपको एक से जादा operation दिये गए हैं आपने बताना है कि आप पहले कौन सा use करेंगे अगर हम हमारा part A देखें सबसे पहले हमने brackets को solve करने है brackets में क्या हो रही है? addition हो रही है तो इसको हम add कर लेते है 14.63 plus 0.14 इनको add करें 3 plus 4, 7, 6 plus 1, 7, 0, 4 plus 0, 4 and 1 तो 14.77 उसको multiply किस से करना है? 6.8 से तो 14.77 into 6.8 decimal places count करें 1 and 1, 2 So, total decimal places that we have to consider are 3 अब जब हम इसको multiply करेंगे 8 7s are 56, 5 carry 8 7s are 56 plus 5 is 61 6 carry 8 4s are 32 plus 6, 38 3 carry and 8 1s are 8 plus 3, 11 तो पहले हमारे पास आगया 11,816 cross star के अब हम 6 के multiples रिखते है 6 7s are 42, 4 carry 6 7s are 42 plus 4, 46 4 carry and then 6 into 4 is 24 plus 4, 28 2 carry and 6 1s are 6 plus 2, 8 So, आपका answer बनेगा 6 2 plus 1, 3 8 plus 6, 14 1 carry 8 plus 2, 10 1 carry and then 10 again So, this is your answer इसमें हमने 3 decimal places incorporate करनी है 1, 2, 3 तो आपका answer क्या है? आपका answer है 100.436 यह आप अपने जवाब को लिख देंगे इसी तरह अगर हम हमारा अगला पार्ट देखें part D इसी question का उसको हम किस तरह से solve करेंगे? उसको again हमने solve करना है board mask को देखते हुए सबसे पहले brackets के अंदर वाली चीज़ें फिर बाद में बाहर वाला तो brackets के अंदर भी 2 चीज़ें है division है और subtraction है पहले हम करेंगे divide 0.95 को हम लिख सकते है 95 over 100 इन्टू ये भी 2 decimal places हैं तो 5 over 100 अब क्योंकि हमने multiply करना है तो 5 over 100 को हम उल्टा कर देंगे 100 उपर आज रहेगा और 5 नीचे So 100 over 5 अब 100 और 100 आपस में cancel होंगे Yes, definitely दोनों cancel हो जाएंगे और हमारे पास क्या रह जागा 95 over 5 That is 19 अब 19 रह गया है उसमें से minus करना है 0.09 तो हम अब next step करेंगे 19 0.09 यहां पर 00 हम add कर देंगे अब जब हम इनको minus करेंगे तो 0s के लिए हमें borrow करना पड़ेगा 9 को बना दे 8 1 carry इसको बना दे 9 1 carry 10 minus 9 is 1 9 minus 0 is 9 decimal 8 and then 1 18.91 आगया brackets के अंदर वाला solution उसको multiply करना है 3.3 से So 18.91 into 3.3 decimal places 1,2,3 3 decimal places है answer को हमने 3 decimal places से move करना होगा So now we can start 3 into 1 is 3 3 into 9 is 27 2 carry 3 into 8 is 24 plus 2 26 3 into 1 is 3 plus 2 5 यहां पर हम cross लगा देंगे 3 into 1 is 3 3 into 9 again is what 27 plus 2 carry 3 into 8 again 24 plus 2 26 2 carry 3 1 that 3 plus 2 5 So same answer again So same answer again इनको हाब आमने add करना है 3 putting in the decimal numbers तो इस तरह से हमने board mask को apply किया है बाकी parts को भी बिल्कुल ऐसे ही आपने solve करना है हम जाके देखते हैं हमारी exercise 4B के आखरी दो questions को अब हम देखेंगे question number 15 को round off to one decimal place one decimal place यानी tenth आपके पास सिर्फ इतना answer रहना चाहिए जो इसके बाद वारा number है उसको आपने eradicate कर देना है खतम कर देना है तो अगर हम एपार्ट देखें 7.15 पहले तो आप decide करें कि कौन-कौन से 2 tenths के दरम्यान या रहे है 1,5 जो है 15 अगर हम इसको समझ लें तो यह 10 और 20 के दरम्यान यानी 1,0 और 2,0 के दरम्यान आते है अब हमें देखना ये है कि क्योंकि इसके बाद 5 है तो यह जादा करीब 2 वाली side से है या जादा करीब 1 वाली side से है अब rounding का rule होते है कि 5 या उससे बड़ा number हो तो आप आगे की तरफ जाते हो तो हम 2 की तरफ रो round off करेंगे और हमारा जवाब बनेगा 7.2 Simply by rounding off to the next tenth Similarly, C part में 9.91 बाद में है 1 अब यह जो है इस 9,0 और हमारे next number यानी 10 के दर्म्यान आ रहा है तो हमें पता है कि 1 है तो इट विल गो backwards और वी कें राइट 9.9 और या इस तरह से आप 1 whole number पे या 1 tenth पे यहाँ पे 1 decimal place पे round off कर सकते हैं अगला question जो है तो decimal places यहाँ पर आपने अब decimal के बाद 2 places को रखना है और तीसरी को खतम करना है वो वाली place आप देखोगे कि 5 से उपर है या 5 से नीचे अब हम देखते हैं कि हमने इस चीज को round off करना है 3 को इसके बाद आ रहा है 7 तो एक तरफ 3 है 3 के बाद आता है 4 दर्म्यान में है 3 7 तो हम इसको zoom करें 3 0 4 0 3 1 3 2 3 4 3 5 3 6 3 7 3 7 और फिर 3 8 3 9 and then 4 0 तो अगर हमारा पर 3 7 है 5 से उपर है जादा करीब 3 के है या 4 के है अब विसलिए जादा करीब 4 के है तो हमारा जवाब होगा 6.14 3 7 जो है round off होके 37 40 पे चला गया similarly C पार्ट को अगर हम देखेंगे 9 है 9 के बाद क्या है 5 अब यह जो है पूरा shift आएगा 95 से 100 का तो 100 एड हो जाएगा और यह बन जाएगा 2.50 तो इस तरीके से आपने क्या किये आपने basically दिखा है कि 9 के बाद आ रहा है 5 95 और 100 के दर्म्यान यह सारे digits फॉल करते है and 95 is closer to 100 तो आपने क्या जूम किया है कि आपने वो 1 फिर 4 में आड किया और आपका जवाब हो गया है 2.50 you have had to shift the 10th as well तो आपका 2 decimal places के लिए आपने 0 डाला है वरना 1 decimal place तक भी आपका exact answer आ गया था इसके साथ students हमाई exercise 4 भी खतम होती है I will be ending this lecture है अगले lecture में हम इसी exercise की word problems को complete करेंगे So see you there inshallah until then take care and Allah Hafiz अगले इसादी उन्टार्शminवमनाThis RAM